कि हलो गाईज आएम जाफर कॉलेज वाला एंड यूर वाचिंग क्रिकेट कानेवल क्या महेंद्र सिंग धोनी एजा अनकैप प्लेयर सीएसके में खेल सकते हैं कि जी नहीं मैं 20 साल पहले कोई टाइम ट्रावल करके जाने की बात नहीं कर रहा हूं दर असल यह मुंकिन है क्योंकि पिछले पांच सालों से महेंद्र सिंग धोनी ने को इंटरनाशनल क्रिकेट तो खेला नहीं तो हो सकता है कि सीएसके अनकैप प्लेयर का रूल जो होता है उसको यूज करके हमेज धोनी को एज़ा अनकैप प्लेयर टीम के अंदर रखे और उन्हें सिर्फ और सिर्फ जानकैप प्लेयर की पिछले मेंगा ऑक्शन की प्राइस थी आनके चार करोड रूपे उतने ही पैसे दिये जाए इससे सीएसके को आगे बिल्ड करने में भी आ से मैटर नहीं करते हैं वो खेल नहीं सिर्फ अपने फैन्स के लिए और नहीं इस स्टेज के उपर सीएसके के लिए मैटर करता है कि महिंदर सिंग धोनी जो है वो उन्हें पूरा सीजन दी वो सिर्फ कुछ मैचस भी देते हैं तो उनके लिए बहुत फाइदे मंद होगा पैसा पैसे का चक्कर अब पैसा जो है वो तो तब ही आएगा जब टीम में स्थोनी होंगे टीम की हाइप बने यह तो फिर स्पानसर अपने आप चल के आ जाए क्योंकि अगर एमस्थोनी आपकी टीम में है तो आपको फिर फिर आप अपने सारे बैड फॉर्म को परत नाम की परत के नीचे छुपा लो और आपके सारे फ्लॉस पर ढग जाता है पिर जो क्रिटीक्स भी होते हैं वह आपके बारे में ज्यादा कुछ बात नहीं करते हैं तो इन सब मुद्वों को देखते हुए CSK नहीं चाहेगी कि MS-Dhoney अभी फ्रेंट चॉइसी को छोड़े और MS-Dhoney अल्रड़ी कह चुके हैं कि हम आउक्षन के जो रिटेंशिट रूल आएंगे उसकी हिसाब से ही डिसीजन लेंगे तो उस हिसाब से अगर अनकैप्ट प्लेयर का ये रूल रहता है कि अनकैप्ट प्लेयर सिर्फ चार करोल में रुक सकता है तो फिर MS-Dhoney चार करोल रुपए की राशी में CSK की टीम का हिसा होंगे और CSK आगे की प्लानिंग कर पाएगे कि किसी बड़े प्लेयर के लिए पैसे बचा कर और ये बात सिर्फ मैं ये थियोरी फ्लोट नहीं कर रहा हूं ये थियोरी दी है रवी चंदरन अश्वन ने भी अपने यूट्यूब चानल पर लिखा कि देखो यार क्या महेंद्र संग धोनिया अंकैट फ्लेयर खेल सकते हैं ये बड़ा क्वेस्चिन है क्योंकि उन्हों हैं अधरली बात हो कि क्या ये पॉसिब्लिटी कितनी मटियलाइस हो जाती है और कितनी नहीं होती आपको या लगता है क्या यह हो सकता है और अकर होगा तो फिर आपके विचार हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकता है बाकि कीजिए इस वीडियो को लाइक हमारी चैनल क सब्सक्राइब साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दमाएं तके आप हमारी कोई अपडेट विस्टा कर पाए धन्यवाद